गाइस आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं कुछ इस टाइप से aesthetic photo editing, जो कि आप लोग यहाँ पे एक थंबनेल देख सकते हो, ठीक है ना। ये जो फोटो है इसको मैंने कैसे एडिट किया है वही आज की वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को फुली वॉच कर देना ताकि आप लोग एडिटिंग सेम टू सेम कर पाओगे। So without wasting any more time guys, let get start tutorial. तो मैंने अपने फ़ोटो को picsart एप्लीकेशन के अंदर ओपन कर दिया है एंड जो भी आप लोग रखना चाहते हो उसको ओपन कर देना। तो आप लोग गाइस बस वीडियो को देखते रहो ताकि आप लोगों को पता चल जाएगा कि को मैं कौन सा इफेक्ट यूज़ कर रहा हूँ और PNGs को किस तरीके से एडजस्ट कर रहा हूँ, जिससे सेम टू सेम आप लोग एडिटिंग कर पाओगे। तो यहाँ से आप लोगों को एक इफेक्ट का ऑप्शन मिलेगा थर्ड नंबर पर, इसके ऊपर टैप कर देना और यहाँ से आप लोग एफएक्स पे क्लिक करके ये जो आर डी एक्स है ना, मतलब एच डी आर, तो ये आप लोगों ने इंक्रीज़ कर देना है। और ये जो आप लोगों को फेड लेवल दिख रहा है इसको रखना है आप लोगों को कुछ इस तरीके से सिक्सटी फाइव और फिर मर्ज कर देना। उसके बाद एक नॉइज़ का ऑप्शन मिलेगा, तो नॉइज़ जो है ना आप लोगों को सेवन परसेंट रखना है। थोड़ा सा ये सर्चिंग ले रहा था, अभी हम लोग टैप करेंगे और इसको रखेंगे सेवन परसेंट और फिर कर देंगे यहाँ से राइट पे क्लिक। Then अभी आप लोगों को इतना वर्क करना है। उसके बाद गैलरी के अंदर आ जाना। मैं जो भी PNGs use कर रहा हूँ सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंटेन करवा दूंगा। तो सबसे पहले अभी हम लोग अपना wings वाला PNG लेकर आएंगे और ये जो PNG है ना जस्ट आप लोगों ने कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगाना है। अगर हम लोग इसके अंदर थोड़ा सा ग्लिच वाला इफेक्ट अप्लाई कर दे तो हमारी जो PNG है वो और भी ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो अगेन चलेंगे हम लोग इफेक्ट वाले सेक्शन के अंदर। आप लोगों को एफएक्स पे आना है, ग्लिच पे आना है और ये थोड़ा सर्चिंग लेगा। उसके बाद जो इफेक्ट है वो अप्लाई हो चुका है। आप लोग देख सकते हो नॉर्मल जो wings की PNG थी वो अच्छी नहीं लग रही थी, बट आफ्टर मतलब अच्छी लग रही है ना। तो इस तरीके से करना है। उसके बाद आप लोग यहाँ से चले जाना इरेजर टूल के ऊपर, पिक को इन्वर्ट कर देना, रिस्टोर पे क्लिक करके हार्डनेस को करना है 92, साइज़ को माइनस एंड जो अपना PNG है जस्ट आप लोगों को कुछ इस तरीके से रिस्टोर करना है। बट ध्यान रहे कि आप लोगों का जो इसका इफेक्ट है ना अपने मॉडल के ऊपर नहीं आना चाहिए। तो मैं जस्ट गाइस जल्दी जल्दी कर लेता हूँ, आप लोगों ने बड़े केयरफुली तरीके से करना है। और फिर करेंगे यहाँ से राइट पे क्लिक, अगेन आप लोगों को राइट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से गैलरी के अंदर आ जाना और चार पांच हमारी PNGs रह रही है तो उनको हम लोग स्टेप बाय स्टेप ऐड करेंगे। तो अभी हम लोग यहाँ पे ये वाला PNG लेकर आएंगे और इसको ऐड कर लेंगे। इसको आप लोगों ने बेसिकली अपने फ्लोर पे लगाना है, अगर वॉल हो तो वहाँ पे भी इसको अटैच कर सकते हो। तो मेरे को ये वाला PNG लेकर आना है और उसका ब्लेंड पे चलेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि आप लोगों का जो PNG है ना वो बैकग्राउंड से रिलेट करे। इसको आप लोग ऐसे लगा देना, ओपेसिटी बहुत ज़्यादा लग रहा है तो आप लोग 47 के समथिंग रख सकते हो, तो मैं रख लूँगा 46। उसके बाद ये जो हर्ट वाला PNG है इसको आप लोगों ने जूम करना है एंड जस्ट सेम वही मल्टीप्लाई कर देना और जो ओपेसिटी लेवल है वही 46 से 47 के आसपास रखना। ओके एंड अगेन आप लोगों को राइट पे क्लिक कर देना। उसके बाद अगेन आप लोग गैलरी के अंदर आ जाना। बार बार आप लोगों को PNG से ऐड करनी पड़ेगी, जब तक PNG को ऐड नहीं करोगे तो आपकी जो एडिटिंग है वो अच्छी नहीं लगेगी। तो गाइस आप लोगों को देखना है कि PNG को मैं किस तरीके से एडजस्ट कर रहा हूँ, तो उसी तरीके से आप लोगों को करना है। तो सबसे पहले ये वाला जो PNG है इसको हम लोग जूम करेंगे और टॉप पे लगाना है इस तरीके से।
ठीक है ना। मेरे को ज़्यादा बड़ा भी नहीं रखना है, तो जस्ट हम लोग इतना करेंगे। एंड अभी आप लोग ये वाला जो पीएनजी देख रहे हो ना ब्लैक है, तो इसको वाइट करेंगे ताकि ये अच्छे तरीके से दिखे। तो इफेक्ट वाले ऑप्शन के अंदर आना है, तो कलर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आप लोगों ने नेगेटिव कर देना है ताकि इसका जो कलर है वो वाइट हो जाए एंड काफ़ी अच्छे तरीके से ये अपने बैकग्राउंड पे दिखे। और इसको भी थोड़ा सा ग्लिच वाला इफेक्ट अप्लाई करना है, तो अगेन इफेक्ट के अंदर एफएक्स पे आना, ग्लिच अप्लाई कर देना और ये जो सेटिंग है इसको आप लोगों ने चेंज करना पड़ेगा। तो बेसिकली आप लोग हॉरिजॉन्टल टू रख सकते हो और फिर वर्टिकल फोर और फिर कर देना राइट पे क्लिक। तो अभी आप लोगों का पीएनजी अच्छे तरीके से शो हो रहा है, जस्ट आपको ऐसे करना है। अभी हमारी रह रही है लास्ट पीएनजी जो कि आप लोगों ने पार्टिकल्स वाली, इसको ऐड करना है। तो यहाँ से करेंगे इसको ऐड, आप लोगों ने फुली बैकग्राउंड पे इसको लगाना है ताकि काफ़ी एक अच्छा लुक क्रिएट करेगा। तो जस्ट इसको आप लोग ऐसे जूम करना और यहाँ पर आप लोग ऐसे लगा सकते हो। ब्लेंड पे चलेंगे, इसको कर देंगे स्क्रीन और उसके बाद इसका करना है आप लोगों को डुप्लीकेट और इस तरीके से आप लोगों को कुछ इस तरीके से जूम करना है एंड अगेन जूम कर देना, मतलब अगेन आप लोगों ने डुप्लीकेट करके इसको जूम कर देना। तो इसका आप लोगों ने बेसिकली थ्री लेयर बनाना पड़ेगा और फिर कर देना राइट पे क्लिक। डन गाइज, हमारा जितना भी पीएनजीज का वर्क है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो आप लोग एडिटिंग देख सकते हो, अच्छी लग रही है, बट जो कलर ग्रेडिंग है वो सूटेबल नहीं है। जो गाइज मेरे को कलर ग्रेडिंग चाहिए वो picsart में अच्छे तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। तो इसको थोड़ा सा कलर ग्रेडिंग करने के लिए हम लोग लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर आएंगे। तो फिलहाल आप लोग इस फोटो को यहाँ से सेव कर दो।
A few moments later.
तो लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर आने के बाद picsart वाली सिंपल फोटो को ओपन कर देना और यहाँ पे आप लोग कलर ग्रेडिंग देख सकते हो कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। तो यही जो same to same colour tone है, मेरे को इसी बेसिक फोटो में अप्लाई करना है। तो कलर ग्रेडिंग वाले मतलब जो फोटो उसको लेकर आएंगे, ये प्रीसेट है, मैं आप लोगों को कुछ इस तरीके से दे दूंगा, तो आप लोग इसको कॉपी सेटिंग कर सकते हो। तो चलेंगे यहाँ से थ्री डॉट पे, उसके बाद आप लोगों को कॉपी सेटिंग करना है, टूल मतलब जो क्रॉप है उसको छोड़ के सारे टूल को फिल करना है और फिर करेंगे राइट पे क्लिक। उसके बाद picsart वाली फ़ोटो को लेकर आना जिसको भी आप लोग इंपोर्ट करोगे और यहाँ से पेज सेटिंग कर देना ताकि आप लोगों का जो कलर ग्रेडिंग है वो सेम टू सेम अप्लाई हो जाएगा। तो अभी आप लोग देख सकते हो जो एस्थेटिक टोन है ना वो प्रॉपर आ चुका है। तो बिफोर एंड आफ्टर अभी आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना। तो बिफोर फोटो देखो और यहाँ पे आफ्टर फोटो देखो तो कितनी ज़्यादा ओपी टाइप की लग रही है। तो इसी तरीके से मैंने ये वाला फोटो भी बनाया था जिसका कलर ग्रेडिंग आप लोग देख सकते हो कितनी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल की लग रही है। ये पहले बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी, तो आप लोग इसका भी कलर टोन देख सकते हो, ठीक है ना। वैसे तो मैं इसका प्रीसेट भी बना के दे दूंगा, अगर आप लोग ये वाला कलर टोन अप्लाई करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो अभी हम लोगों को इस फोटो को सेव करना है, शेयर पे चलेंगे, यहाँ से आप लोगों को सेव टू डिवाइस कर लेना है। एंड भाई वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना और इन सब टाइप की वीडियोस मैं फ्यूचर में लेकर आता रहूँगा। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आए हो तो कीप सपोर्टिंग गाइस।